स्वागत है आपका Reemas north and south kitchen में। आज हम बनाने जा रहे हैं peanut chikki. कभी भी आपका अगर मीठा खाने का मन हो ना तो आप इस रेसिपी को आसानी से घर पे बना सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी को।
चिक्की बनाने के लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। अब हम डालेंगे इसमें पीनट। ये एक Cup Peanut लिया है मैंने। पीनट को लो फ्लेम पे हम अच्छे से भून लेंगे। फ्लेम को हाई मत रखिएगा। ये देखिए पीनट अच्छे से भुन गया है। अब हम इसको एक प्लेट में या थाली में निकाल लेंगे और पूरी तरीके से इसको ठंडा हो जाने देंगे। ये देखिए पीनट अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हम क्या करेंगे, कोई भी कटोरी या टिफ़िन आप ले लें, उससे इस तरीके से रब कर दें जिससे कि छिलके अच्छे से निकल जाएँगे और पीनट भी जो है ना दो भाग में हो जाएगा, जिसे चिक्की बनाने में आसानी होगी। ये देखिए पूरा छिलका अच्छे से निकल गया है, पीनट भी दो भाग हो गया है। इसको हाथ से भी थोड़ा सा रगड़ देंगे और इसको अच्छे से क्लीन कर लेंगे। पीनट अच्छे से क्लीन हो गया है, आप देख सकते हैं एक भी इसमें छिलका नहीं है। अब इसको साइड में रख देंगे और कढ़ाई को मैंने फिर से गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। अब हम इसमें एक Cup Jaggery डाल देंगे। इसी के साथ हम इसमें दो से तीन चम्मच सिर्फ पानी आपको डालना है और गुड़ को हम अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। चिक्की के लिए जैसा गुड़ चाहिए वैसा हम परफेक्ट इसको बना लेंगे। ये देखिए गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है, अच्छे बबल्स आने लगे हैं। कुछ देर और पकाएँगे, फिर हम देखेंगे कि ये चिक्की के लिए परफेक्ट है या नहीं। ये देखिए गुड़ का कलर भी चेंज हो गया। एक कटोरी या गिलास में पानी डाल के उसमें गुड़ डाल के आप देखेंगे, गुड़ अगर हार्ड हो रहा है जैसे चिक्की का होता है तो यानी कि ये परफेक्ट है। अगर नहीं है तो थोड़ी देर और पका सकते हैं आप इसे। हमारा गुड़ बिल्कुल परफेक्ट है। अब हम क्या करेंगे, इसमें पीनट को डाल देंगे और पीनट को गुड़ में डालने के बाद इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम किसी भी प्लेट में या थाली में घी को या ऑयल को लगा लेंगे, जिसमें आपको चिक्की को सेट करना हो उसमें आप घी या ऑयल लगा लें। मैंने एक थाली लिया है, उसमें घी लगा दिया अच्छे से। घी लगाने से चिक्की अच्छे से बाहर निकल आएगी ठंडे होने के बाद। अब हम क्या करेंगे, पीनट को इसमें प्लेट में डाल देंगे। सभी पीनट को किसी कटोरी में भी आप थोड़ा सा घी लगा लें, उससे आप इसको अच्छे से सेट कर दें। जितना पतला या मोटा रखना हो उसके हिसाब से आप इसको कर लें। बहुत केयरफुली ये काम करना होगा आपको, क्योंकि बहुत गर्म रहता है ये।
ये देखिए, किनारों को भी मैंने सेट कर लिया अच्छे से। हल्का सा इसको ठंडा होने के बाद हम इसमें कट लगा लेंगे चाकू से, जिससे चिक्की निकलने में आसानी होगी। थोड़ा सा ठंडा हो जाने देंगे। ये देखिए, हल्का सा ये ठंडा हो गया और हार्ड भी हो गया है, लेकिन अभी भी ये नीचे से गर्म है। इस तरीके से हम इसमें कट लगा लेंगे। कट लगाने से अच्छे पीस इसके बाहर आएंगे, नहीं तो आप बिना कट लगाए ऐसे भी निकाल के खा सकते हैं इसको तोड़ के। कोई ज़रूरी नहीं कि कट लगाना ही है आपको। ये देखिए, मैंने चौकोर शेप के इसमें कट लगा लिए हैं। चिक्की को ठंडा होने के बाद निकाल लेंगे। ये देखिए, चिक्की ठंडी हो चुकी है। किसी चाकू की मदद से हम इसको निकाल लेंगे। अच्छे से बाहर निकल रही है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हो रही है, प्लेट में नहीं चिपकी है ये। ये देखिए, सभी चिक्की को निकाल लिया है मैंने चाकू की मदद से। अब हम प्लेट में इसको रख देंगे। बहुत ही परफेक्ट चिक्की बन के रेडी हुई है। ये देखिए, बिल्कुल जैसे शॉप में मिलती है ना, उस तरीके की चिक्की आप घर पे बना सकते हैं। ये देखिए, बिल्कुल परफेक्ट बनी है। मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी क्रिस्पी है ना ये। अगर आपको कभी मीठा खाने का मन हो ना तो इस तरीके से आप घर पे आसानी से चिक्की बना सकते हैं। रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और उम्मीद है कि रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.